हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome back to the channel perfume Guru. एक ज़बरदस्त फ्रेगरेंस की आज हम बात करने जा रहे हैं। अगर आप डेट्स पर जाते हैं, और जी हाँ फिर बोलता हूँ, एक कचहरी वाली डेट्स नहीं है। डेट का मतलब होता है अपनी किसी गर्लफ्रेंड, अपनी किसी दोस्त या अपनी वाइफ, अपने लवर, किसी के साथ आप इवनिंग डिनर पे जा रहे हैं, कहीं घूमने जा रहे हैं एक दिन के लिए, एक रात के लिए, उसे कहते हैं डेट। तो यहाँ पर आपकी हाइट को तो मैं नहीं बढ़ा सकता हूँ, आपके सीने को तो चौड़ा नहीं कर सकता हूँ, आपको मोटे से पतला नहीं कर सकता हूँ, पतले से मोटा नहीं कर सकता हूँ, लेकिन हाँ ऐसे फ्रेगरेंस के बारे में बता सकता हूँ जिस फ्रेगरेंस को आप लगाएंगे तो डेफिनेटली आपका जो इम्प्रेशन है बहुत अच्छा पड़ेगा। आपके अगल बगल जितने भी लोग होंगे वो भी इम्प्रेस होंगे, ऑफकोर्स आपकी डेट भी इम्प्रेस होंगी और आपको मिलेंगे बहुत सारे अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स। आप उस रूम के सबसे यूनिक स्मेलिंग पर्सन होंगे, जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है आज के ज़माने में। थोड़ा डायनामिक रहना, थोड़ा सिग्मा रहना ज़रूरी है दोस्तों। अब जनरल फ्रेगरेंसेस क्या है मार्केट में? दियोर सवाज सब जानते हैं, उसके क्लोन्स के बारे में सब जानते हैं। तीन सौ चार सौ रुपये में उसका क्लोन मिलता है। क्रीड एवेंटस, उसका क्लोन डेढ़ सौ रुपये में मिलता है। ये सारे फ्रेगरेंसेस पॉपुलर फ्रेगरेंसेस हैं और भरे हुए हैं मार्केट में। तो कुछ अलग लगाएं, कुछ क्लासी लगाएं। तो वहाँ पर एक फ्रेगरेंस मैंने अभी रिसेंटली डिस्कवर किया था, मैं इसकी बात ऑलरेडी कर चुका हूँ अपने चैनल पे दोस्तों। इसका नाम है जीवनशी का जेंटलमैन रिजर्व प्रीवे, यानी कि प्राइवेट रिजर्व, रिजर्व्ड ब्लेंड, यानी कि प्राइवेट ब्लेंड जो एक स्पेशल ब्लेंड है। जीवनशी एक बहुत ही पॉपुलर डिज़ाइनर कंपनी है जो वही अपने फैशन डिज़ाइंस की वजह से जानी जाती है, लेकिन उनका परफ्यूम लाइनअप जो है वो भी काफ़ी पॉपुलर है, स्पेशली जेंटलमैन। जेंटलमैन एक ऐसा नाम है जो मुझे लगता है जो भी परफ्यूम्स बहुत दिनों से लगाते आ रहे हैं उनको पता होगा इस लाइन के बारे में। बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं थे इनिशियल इनके fragrances, average designer kind of fragrances, but suddenly कुछ झटका सा लगा जीवनशी को। उन्होंने देखा कि भाई कंपटीशन बढ़ रहा है, दियोर वगैरह फ्रांसवा दिमाशी को लेकर आ रहे हैं, जॉर्जियो अरमानी जो है वो अल्बर्टो मोरियास को लेकर आ रहे हैं, ये बड़े बड़े परफ्यूमर्स के नाम है। तो हम कुछ अलग करें। नीश फ्रेगरेंसेस भी जो है मार्केट में बहुत धड़ल्ले से पॉपुलर होने लगे, तो डिज़ाइनर का वजूद जो है कहीं ना कहीं लड़खड़ा रहा था। तो जीवनशी ने अपना गेम अप किया। पहला फ्रेगरेंस जो मुझे इनका अच्छा लगा था वो था gentleman Givenchy Gentleman Eau de Parfum. उसके बाद एक आया एक Iris बेस्ड फ्रेगरेंस था इनका कलोन। उसके बाद ये फ्रेगरेंस। क्यों ये फ्रेगरेंस मुझे पसंद आता है आपको बताता हूँ। इस फ्रेगरेंस में दोस्तों one of the most beautiful ingredients का इस्तेमाल किया गया है जो है Iris. Iris के फूल जो हैं बहुत ज़्यादा रिगार्डेड हैं परफ्यूमरी में, ट्वेंटीज़ थर्टीज़ से महंगे महंगे परफ्यूम्स, स्पेशली विमेंस ब्लेंड्स, वहाँ पर Iris का इस्तेमाल बहुत होता था। बट Iris की अपनी खुद की खुशबू नहीं होती है। Iris एक फूल है जिसकी जड़ों में खुशबू होती है, जैसे वेटिवर का रूट, तो उसे कहते हैं ऑरिस। ऑरिस जो है समझ लीजिए कि एक तरीके का रूट है और उसको बहुत मुश्किल से प्रोसेस करके उसके अंदर से Iris निकाला जाता है और वो परफ्यूमरी का one of the most expensive ingredients बन जाता है, क्योंकि बहुत ही स्कार्स है ये मटेरियल दुनिया में। तो फ्रेगरेंस जो उससे निकलती है वो थोड़ी सी स्पाइसी होती है, थोड़ी सी मीठी होती है, थोड़ी सी पाउडरी होती है, लोगों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और अपीलिंग लगती है। और मैं कहूँगा कि वो मटेरियल एक ऐसा है जो परफ्यूम को एक ऐसा ऊम्फ देता है जो रेगुलर फ्रेगरेंसेज में सिंथेटिक्स इस्तेमाल करके नहीं मिल सकता। वहाँ पर एक और फ्रेगरेंस आ जाता है जिसने एक्चुअली Iris के नोट को बहुत पॉपुलर किया, वो है दियोर होम सीरीज़ का दियोर होम इंटेंस। एक लाजवाब, खूबसूरत, बेहद artsy masterpiece from the house of Dior and of course इसके भी परफ्यूमर फ्रांसवा देमाशी हैं जिन्होंने सवाज बनाया। तो जिसने ये लगाया उसको तो सवाज बहुत ही ख़राब लगेगा, बहुत ही जेनेरिक लगेगा। तो ये एक ऐसा फ्रेगरेंस है जिसने अभी तक मार्केट में अपनी जो पहुंच बनाई, अपना जो पहचान बनाया, उसको कोई नहीं हिला पाया। और फिर इसका रिफॉर्मुलेशन आया कुछ सालों पहले, तो वहाँ पर एक Iris बेस्ड फ्रेगरेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी मार्केट में, जो दियोर होम इंटेंस से मिलती जुलती भी हो लेकिन उससे कुछ एक्स्ट्रा प्रोवाइड करे। तो वहाँ पर दो परफ्यूमर्स हैं दोस्तों, बड़े ही पॉपुलर, ओलिवियर क्रेस्प और नैथली लॉर्सन। और इन दोनों परफ्यूमर्स ने Iris को इस बार थोड़ा सा एक बूजी टच दिया है, थोड़ा सा मैस्कुलिनिटी दी है, थोड़ा सा फॉसिल एम्बर देकर इसे एक हल्का सा इंसेंस का नोट दिया है और थोड़ा सा स्पाइसी बनाया। तो जहाँ पर दियोर होम इंटेंस थोड़ा ज़्यादा ही क्लासी हो जाता है। हालांकि एक मास्टरपीस फ्रेग्रेंस है, दस में से दस में से रेट करूँगा ईजिली, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि इस फ्रेग्रेंस से कॉम्प्लीमेंट्स आपको मतलब हर लेवल के इंसान से मिले। जो थोड़ा सा classy fragrances पसंद करते हैं उनको फ्रेग्रेंस पसंद आएगी, जो थोड़े यूनिक फ्रेग्रेंसेस की तलाश में उनको फ्रेग्रेंस अच्छी लगेगी, बट जो जनरल आम पब्लिक है उसको ये फ्रेग्रेंस इतना पसंद नहीं आएगा। इसके अंदर जो स्ट्रॉन्ग Iris का नोट है वो बड़ा ही मेकअप टाइप का एक खुशबू देता है, लोग उससे पुट ऑफ हो जाते हैं बहुत बार। वो प्रॉब्लम इस फ्रेग्रेंस के साथ नहीं है। हालांकि ये एक अगर कंपेयर करें इससे as compare to Dior Homme Intense, थोड़ा सा पुअर है अपनी ब्लेंडिंग में, अपनी कॉम्पोजिशन में, अपनी क्वालिटी ऑफ इंग्रेडिएंट्स में, लेकिन जो भी नोट इसमें इंट्रोड्यूस किया गया है वो बहुत ही मज़ेदार है। जैसे कि इसमें Whiskey का एक अकॉर्ड इस्तेमाल किया गया है दोस्तों। जब इस फ्रेग्रेंस को आप स्प्रे करते हैं अपने ऊपर तो एक लगता है कि स्पाइसी सा, पंची सा एक फ्रेग्रेंस लगाया हमने और उसमें हल्की हल्की सी चॉकलेट का अगर छिड़काव कर दिया जाए, चॉकलेट पाउडर का, कोको पाउडर का, तो उसकी खुशबू जो है वो एक अलग सा टच देता है इस फ्रेग्रेंस को। फिर Iris जो है इसका वो थोड़ा सा स्पाइसी है, तो Iris है लेकिन दियोर होम इंटेंस जितना इंटेंस नहीं है, यानी कि बहुत ज़्यादा ऑरिस नहीं है, बहुत ज़्यादा Iris का नोट या अकॉर्ड जो कह लीजिए वो इस्तेमाल नहीं किया गया। तो वो लाइट है, स्पाइसी है, एम्बर ही ज़्यादा है ये फ्रेग्रेंस, वनीला इसमें थोड़ा ज़्यादा है। और जब पहले तीन चार घंटे इस फ्रेग्रेंस का जो प्रोजेक्शन आता है वो बहुत ही लाजवाब है और जो भी कॉम्प्लीमेंट्स आपको मिलने वाले हैं वो उन्हीं तीन चार घंटों में मिलेंगे, यानी कि maximum compliments, maximum attention, and your date is gonna be really really happy, they will be impressed कि भाई क्या धांसू फ्रेग्रेंस लगाया बंदे ने। So this is that Sigma fragrance. It is not too feminine, It is not too soft, it is a powerful scent, क्योंकि इसमें ड्राई डाउन में संदल यानी कि चंदन और सिदार का जो इस्तेमाल है, सीडरवुड अपना ही जो देवदार के पेड़ होते हैं उनकी जो पाइनी खुशबू होती है, उसका जो मिश्रण है, उसका जो मिक्सचर है, वो बहुत ही सॉलिड, बहुत ही मैस्कुलिन और बहुत ही हाई क्लास का है। थोड़ा सा मिड नोट्स में आपको लगेगा कि Iris थोड़ा और रहता तो ज़्यादा मज़ा आता, बट मुझे लगता है कि बेस नोट हैवी फ्रेगरेंस है, इसलिए टॉप नोट्स काफ़ी खूबसूरत है लेकिन बहुत जल्दी फेड हो जाते हैं। मिड नोट्स थोड़ी देर तक खिंचते हैं, मुझे लगता है तीन चार घंटे से ज़्यादा नहीं चलेंगे, और उसके बाद जो है ये पूरा बेस नोट्स का खेल है और वो हल्का हल्का वनीला एम्बर बेंजोइन का नोट आपको लगता रहेगा। तो ओवरऑल एक बहुत ही शानदार फ्रेगरेंस, एक नीश लेवल का एक्सपीरियंस आपको इस फ्रेगरेंस से मिलता है एक डिज़ाइनर के प्राइस पर। बहुत लोगों को इस फ्रेगरेंस के बारे में पता नहीं है, इंडिया में इतनी अवेयरनेस नहीं है। जो perfume guru के चैनल को देखते हैं उनकी बात अलग है, लेकिन इन जनरल लोगों को नहीं पता। तो ये सीक्रेट अपने पास सेफ रखिएगा। This is your weapon in any date scenario when it comes to your fragrance, to your fragrance aura, to your fragrance personality. तो वहाँ पर तो आप सबको धराशायी कर देंगे। तो क्लासी फ्रेगरेंस ओवरऑल, और मुझे लगता है कि दियोर होम इंटेंस आज के डेट में जो पहले जैसा नहीं रहा, वहाँ पर ये फ्रेगरेंस डेफिनेटली दियोर होम इंटेंस को रिप्लेस कर सकता है। So if you are in for a nice और a special date fragrance, I will say try this fragrance and you will be blown away. So this was my review of Gentleman Givenchy's Reserve Privée. दोस्तों ये रिजर्व प्रीवे एडिशन है और भी इसके एडिशंस आते हैं, सो बी केयरफुल। और रही बात दोस्तों कि ये फ्रेगरेंस कहाँ मिलेगा, तो ये फ्रेगरेंस मैंने रिटेल स्टोर से ख़रीदा है। तो आप भी किसी बड़े मॉल में जाएं, किसी दोस्त को फ़ोन लगाएं जो दिल्ली बॉम्बे वगैरह में रहता हो, सेफोरा या फिर दी ऑल्फैक्टिव या फिर जो भी शॉपर स्टॉप में कहीं भी ढंग के रिटेल स्टोर से इस फ्रेगरेंस को लें। फ्रेगरेंस आपको मुझे लगता है सात से आठ हज़ार रुपये का ये फिफ्टी एम एल का बॉटल पड़ता है, महंगा है। Fifty M L is more than enough. बहुत लॉन्ग लास्टिंग परफ्यूम है, प्रोजेक्शन भयंकर है इसका for the three four hours, initial three four hours. तो मुझे लगता है कि सात हज़ार ऑफकोर्स ओवर प्राइस, लेकिन इसमें जो इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं दोस्तों, स्पेशली that महंगा सैंडलवुड और इस बढ़िया सिदार का नोट, मतलब प्रोमिनेंट नोट्स हैं, तो डेफिनेटली फ्रेगरेंस थोड़ा महंगा हो जाता है। सवाज ववाज से कंपेयर करोगे तो यार फिर आपके तो होश ही उड़ जाएंगे, क्योंकि उस तरीके का नीश लेवल का एक्सपीरियंस देता है ये फ्रेगरेंस। तो लगाइए इस फ्रेगरेंस को और मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, अगर आपने ये फ्रेगरेंस ऑलरेडी ट्राई कर रखा है मेरे वीडियो को देखकर तो अभी तक कॉम्प्लीमेंट्स मिले हैं या नहीं, और अगली डेट पर फ्रेगरेंस लगा कर जाओगे तो अपने रिएक्शन ज़रूर चैनल के ऊपर छोड़ के जाना। चलो फिर मिलते हैं एक और धमाकेदार रिव्यू के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।